Hi friends and welcome to Khabar Bollywood. Bigg Boss भारतीय टेलीविजन पर सबसे लोकप्रिय टीवी शो में से एक है, जिसे Bollywood अभिनेता सलमान खान अब तक होस्ट करते आए थे। ये शो बिग ब्रदर पर आधारित है, जिसमें एक दूसरे को ना जानने वाले सेलिब्रिटीज एक साथ रहते हैं। कई सेलिब्रिटीज को Bigg Boss में भाग लेना बेहद मुश्किल लगता है और कई बार संपर्क किए जाने के बावजूद उन्होंने घर में एंट्री करने के इनविटेशन को ठुकरा दिया है। आज हम आपको कुछ ऐसे ही सितारों के बारे में बता रहे हैं जिन्होंने कई बार ऑफर मिलने के बावजूद लोकप्रिय reality television show Bigg Boss का हिस्सा बनने से साफ इनकार कर दिया है। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है अनुषा दांडेकर का। अभिनेत्री अनुषा दांडेकर को लेकर खबर आ रही थी कि वो इस बार Bigg Boss OTT season three का हिस्सा बनने वाली हैं, जिसे अनिल कपूर होस्ट करने वाले हैं। हालांकि इस अफवाहों का खंडन करते हुए अभिनेत्री ने सोशल मीडिया पर पोस्ट साझा की थी और उन्होंने बताया था कि वो Bigg Boss OTT season three में शामिल नहीं हो रही हैं। साथ ही उन्होंने ये भी साफ किया था कि उन्हें कई बार Bigg Boss का ऑफर मिला है और वो इससे पहले भी ठुकरा चुकी हैं। इस लिस्ट में अगला नाम आता है अभिनेता फैजल खान का, जो कि Bollywood सुपरस्टार आमिर खान के भाई हैं। फैजल को भी Bigg Boss के निर्माताओं ने Bigg Boss 16 के लिए संपर्क किया था, जिसके बारे में उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो साझा किया था और इसके बारे में बात की थी। उन्होंने कहा, आज खुशी का दिन है मेरे लिए क्योंकि मुझे आज दो ऑफर्स मिले हैं। उन्होंने आगे बताया, एक ऑफर है Bigg Boss के लिए, लेकिन मैंने इसे अस्वीकार कर दिया और दूसरा ऑफर है टीवी सीरियल के लिए। मैं काफी उत्साहित हूं कि लोग मेरे बारे में सोच रहे हैं और मुझ पर विचार कर रहे हैं। मैं खुश हूं। कृपया मेरे लिए प्रार्थना करें कि मुझे कुछ अच्छा काम मिले ताकि मैं आप सभी का मनोरंजन कर सकूं, चाहे वो वेब सीरीज हो या फिल्म। अभिनेत्री दिव्यांका त्रिपाठी से कई साल से इस शो के लिए संपर्क किया जा रहा है, लेकिन उन्होंने कभी भी हाँ नहीं कहा। दिव्यांका से एक अन्य लोकप्रिय रियलिटी शो में Bigg Boss में आने के बारे में पूछा गया, जिस पर दिव्यांका ने कहा, मुझे नहीं पता कि मैं कभी Bigg Boss करूंगी या नहीं। शो मुझे थोड़ा डराता है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, मैं अपनों के बीच रहने वाली हूँ, इसलिए इसके ऊपर से घर से दूर रहना और मेरे पति विवेक से, ये सभी विचार मुझे डराते हैं और मुझे ये मुश्किल लगता है। तो ये मेरा फोबिया है। मैं अपने परिवार से ज्यादा समय तक दूर नहीं रह सकती। ये एक मुश्किल काम है। अभिनेत्री नेहा धूपिया ने कहा कि उन्हें Bigg Boss के घर में जाने की कोई इच्छा नहीं है। नेहा ने कहा, मैं Bigg Boss बहुत देखती हूँ। मैं सलमान खान की बहुत बड़ी फैन हूँ और मेरे शो देखने की वजह भी वही है, लेकिन मैं कभी भी घर में नहीं जाऊंगी। लोगों को लगता है कि हम हमेशा लाइमलाइट में रहते हैं, इसलिए हमारे लिए कैमरा लेकर घूमना आसान है, लेकिन हर समय कैमरा मेरे ऊपर होने से मैं बहुत असहज महसूस करूंगी। मुझे लगता है कि होस्ट के तौर पर सलमान बिल्कुल शानदार हैं। जिस तरह से वो प्रतिभागियों से बात करते हैं, वो परिस्थितियों को पूरी तरह से सही ठहराते हैं। मुझे लगता है कि उन्होंने शो को देखने लायक बना दिया है। इसके अलावा उनकी मौजूदगी शो में बहुत बड़ा स्टारडम लाती है। Bigg Boss बेहतरीन मनोरंजन है। टेलीविजन इंडस्ट्री के मशहूर सितारों में से एक अर्जुन बिजलानी को भी Bigg Boss के निर्माताओं ने ऑफर दिया था। एक इंटरव्यू में अर्जुन ने Bigg Boss में हिस्सा ना लेने की वजह बताई थी। उन्होंने कहा था, नहीं, मैं Bigg Boss 15 का हिस्सा नहीं हूं क्योंकि मैं दूसरे शोज के लिए कमिटेड हूं। मैं अक्टूबर के अंत में शूटिंग खत्म कर लूंगा, इसलिए मेरे लिए Bigg Boss के घर में एंट्री करना संभव नहीं है। मूल रूप से शूटिंग सितंबर में ख़त्म होने वाली थी और मुझे लगा था कि मैं Bigg Boss में हिस्सा ले पाऊंगा। हालांकि इसमें देरी हो गई और चीज़ें ठीक नहीं हुई। इस लिस्ट में टेलीविजन इंडस्ट्री की मशहूर अभिनेत्री जेनिफर विंगेट भी शामिल है। जेनिफर को भी Bigg Boss का ऑफर मिला था। जेनिफर विंगेट ने Reality show Bigg Boss में भाग लेने के बारे में बात करते हुए कहा था कि नहीं, कभी नहीं, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। मुझे लगता है कि ये मेरे बस की बात नहीं है। वेल फ्रेंड्स, क्या इस लिस्ट में ऐसा कोई सितारा है जिसे आप Bigg Boss के घर में देखना चाहते हैं? तो हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताइए। For more updates please to subscribe, share and like Khabar Bollywood. Thank you.